अब मैं एपने साथी रिजवान बैए अड़तिया से अंडोत करूँगा, वो आएंगे एपने विचार हमारे बच्चों को देंगे और मैं आउनरेबल गवर्नर सबसाथ करूँगा। अननिया गवर्नर साथ, मंच पर बिराजमान महानुबावो, स्वामी धर्मबंधुजी, हमारे प्यारे सोल्जर्स, गेस्ट, मीडिया फ्रेंड्स, एंड बच्चों, नमस्कार। मेरा नाम रिजवान आड़तिया है, मैं ओरिजनल पोरबंदर गुजरात से हूँ, जहां महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था, तीस साल से मैं आफ्रिका में रहता हूँ, और दिल हिंदुस्तान में है, इसलिए तीस साल से अपने देश से और देशवास्यों से जुड़ा हुआ हूँ, सबसे पहले मैं स्वामी धर्मबंदुजी और उसकी पूरी टीम को अभिनंदन दूँगा, कि 19 साल से पूरे इंडिया से इतने सारे बच्चों को लाकर सिबीर करते हैं, और अच्छी जिन्दगी की होप, करेज और स्पार्क देते हैं, और आज भी मैं देख रहा हूँ, हजारे बच्चों बच्चे आये हुए हैं, मैं सबको रिक्वेस्ट करूँगा, कि हम तालियों से स्वामी धर्मबंदुजी का अभिवांदन करते हैं, सबसे पहले मैं हमारे प्यारे सोल्जर्स की बात करूँ, मैं देख रहा हूँ, बहुत सारे हमारे सोल्जर्स आये हुए हैं, तो मैं उन सबको सेल्यूट करना चाहता हूँ, कि वो लोग हमारी सेफ्टी और सलामती के लिए अपनी जान की भी कुर्बानी देते हैं, जब हम न्यूज में देखते हैं कभी कि टेरिरिस्ट एटेक हुआ और हमारे एक दो जवान सहीद हुए, तो बहुत तकलीब होता है, बहुत तकलीब होती है, बहुत दुख होता है और हम सोचते हैं कैसा क्यूं होता है हमारे प्यारे सोल्जर्स अपनी फेमिली को छोड़कर ये दुनिया से क्यूं दूर चले जाते हैं, और साथ में ये भी अपसोस होता है कि 18-20 साल के बच्चे एसे ही टेरिस्ट बन के बेमोत मारे जाते हैं कोई भी माबाप अपने बच्चों को इसलिए पैदा नहीं करते कि वो 18-20 साल की उम्र में बेमोत मारे जाए दुनिया के लिए भले वो बच्चे होते हैं परन्तो अपने माबाप के लिए उनकी पूरी दुनिया होती है और माबाप को भी एक उमीद होती है कि अभी हमारा बच्चा बड़ा हो जाएगा और हमारी बहुत सारी मुश्किलाद आसान हो जाएगी वो माबाप के पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि वो बच्चों को अच्छा एजियूकेशन दे सके लेकिन जब सुनते हैं कि उनका बच्चा एसे ही टेरिरिस्ट बनके बे मौत मारा गया तो माबाप को बहुत तकलिफ होती है बहुत दुख होता है और उसके आसु कभी रुकते नहीं है और पूरी जिन्दगी वो आसु के साथ और दुख और तकलिफ के साथ वो अपनी जिन्दगी गुजारते हैं जो लोग ऐसे कामों के अंदर इन्वोल होते हैं डाइरेक्ली या इन्डाइरेक्ली और ऐसे ही इतने छोटे छोटे बच्चों को कुर्बानी के लिए बेज देते हैं वो लोग को उन माबाप के एक एक आसु का इसाब देना पड़ता है वो आसु का उसाब से उनको तकलीब और परेशानियों से गुजरना पड़ता है लेकिन वो पैसों की लालच में या और कोई पावर या दुसरी कोई चीज की लालच में वो बूल जाते हैं कि इस वर देख रहा है फरिस्ते लिख रहे है और हाल में मरना ही है और मरने के बाद दुनिया में पाप और पुन्यक के सिवा कुछ साथ ले जाना नहीं है अभी मैं मेरी बात करूँ तो जब मैं 15-16 साल का था आपकी ही उमर का और मैं भी जैसे स्वामी जी ने बताया कि बहुत छोटा सा परिवार का में हिस्सा था और मुझे वो टाइम पे एजुकेशन का इतना कोई इतना इंपोर्टन्स नहीं था तो मुझे पढ़ने का सोख नहीं था और जब मैं दस्मी कक्सा में फेल हुआ तो मैंने स्कूल छोड़ दिया और छोटी सी जोब पे लग गया जहां मैं इमानदारी से महनत करता था और महिने की जो मेरी तंखा थी वो 175 रूपीज थी और रोज का 12 गंटा इमानदारी के साथ महनत करता था लेकिन मैं जब छोटा था तो मुझे रिलिजियस बुक्स पढ़ने का बहुत सोख था और छोटी सी उम्र में मैं रिलिजियस बुक्स बहुत पढ़ता था मैं एक खोजा इसमाईली आगाखानी मुस्लिम हूँ तो मैं कुरान बहुत पढ़ता था और वो ही रिलिजियस बुक्स में से मेरी अंदर मेरी लाइफ के जीने का जो मकसद था उसको मैंने वहाँ से सीखा और मेरी जिंदगी में मैंने उसको अमल किया वो था के सुबे जल्दी उठके धियान में बेठना मेडिटेशन में बेठना लोगों को केपेसिटे के हिसाब से लोगों को मदद करना बुरी आदतों से दूर रहना हमेशा पोजिटिव थिंक करना माबाप की रिस्पेक्ट करना माबाप की सेवा करना एसे बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजे मैंने बुक्स में से पाई वो ही मेरी लाइफ बन गई और जब मैं जोब कर रहा था और वहाँ मुझे जो महीने की 175 रुपीज पगार मिलती थी उसमें से भी मैं ज्यादा तक मैं लोगों में बाटता था कि जिसके पास कुछ नहीं था और हमें साम को सिखाया गया है कि तुम्हारे पास एक रोटी है तो आधी रोटी तुम दुसरों जिसके पास कुछ नहीं है उनके साथ बाटके आप खाओगे तो आपकी ओखुसी बहुत बढ़ जाएगी और परमात्मा की महरवानी से सत्रा साल की उमर में मुझे आफरीका में जोब की ओपर्चुनिटी आई और मैं आफरीका चला गया और जैसे स्वामी धर्मज बंदुजी ने बताया वो इसाब से मैं आज बहुत अच्छे मुकाम पे हूँ देखो बच्चो आपकी भी उम्र यही है आपकी यही उम्र आपकी जिन्दगी का फाउंडेशन है यहाँ से आपकी प्रोफेशनल लाइप सुरू होएगी आगे जाके आपकी फेमिली लाइप भी बनेगी हम सब सचिन टेंडूल कर को तो जानते है जानते हो ना हम सब को सचिन टेंडूल कर बनने का है क्योंकि उसने भी जब क्रिकेट सुरू किया था उनकी भी एज यही सतरा अठरा साल की थी उसने भी इमानदारी से फोकस करके मेहनत करके अज हम सब को पता है करोडों लोगों की दिलों में उसने जगा बना ली है देखो आपकी भी उम्रह यही है कुदरत ने अम सब के अंदर सेम सक्ती रखी हुई है उसको आप डेवलोग करो दुनिया में हर एक इनसान हीरो बन सकता है कुछ भी इंपोसिबल नहीं है हर एक इनसान के लिए सब कुछ पोसिबल है अपने आपको चेंज करो अपने आपको डेवलोग करो बड़े बड़े सपने देखो बड़े एम रखो देखो बचो आपकी आज की क्या हालत है वो इतना इंपोर्टन नहीं है जितना आपको फ्यूचर में एचिव करना है इमानदारी में कभी कॉंप्रोमाइज नहीं करो आपको खाना नहीं मिले आपको रोटी नहीं मिले तो आप भूखे रह लो बट इमानदारी के साथ कभी कॉंप्रोमाइज नहीं करना और आज आप जितनी भी चैलेंजिस फेस करोगे जितनी भी तकालिफ उठाऊगे और इमानदारी से महनत करके आप आगे बढ़ोगे तो वो ही आपकी चैलेंजिस वो ही आपकी तकालिफ आपकी फ्यूचर लाइफ को सुखी और आबाद बनाएगी और आपको आपकी आने वाली जनरेशन के लिए आपकी ये चलेंजिस, आपकी ये तकालीफ उन लोगों के लिए आसिरवाद बन जाएगी देखो, रात जितनी भी काली हो, उतने ही सितारे ज्यादा चमकते हैं, आपकी लाइफ में भी जितनी भी प्रोब्लेम्स होवें, जितनी भी चलेंजिस आप फेस करते हों, जितनी भी आप तकलिप उठाओगे, इतने ही आप ज्यादा सितारों की तरह फ्यूचर में चमकोगे देखो 2020-2030 का जो दसका है वो यूद के लिए बहुत सारी ओपोर्चुनिटी वाला दसका रहेगा बहुत सारी उसमें ओपोर्चुनिटी स्मिलेगी बहुत सारी यूद की नीड रहेगी आपके हाथ में टाइम है अपने आपको चेंज करो सब कुछ चेंज हो जाएगा देखो आप अच्छा एज्यूकेशन लेने की कोशिश करो अच्छी लाइफ गुजारने की कोशिश करो एथिकल वेल्यूस एथिकल प्रिंसिपाल और इमानदरी में कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना देखो आपके माबाप आप आज कैसी जिन्दगी गुजार रहे है वो इतना इंपोर्टन नहीं है जितना के आप अपने माबाप को अच्छी जिन्दगी गुजारने में कैसे मदद रूप हो सकते हो देखो वक्त सबको मिलता है जिन्दगी बदलने के लिए लेकिन जिन्दगी दुबारा नहीं मिलेगी वक्त बदलने के लिए मैं भी जब छोटा था तब मैंने भी मेरे माबाप की मैंने बहुत सेवा की है खास करके मेरी मा की और मेरी मा को हमेशा मैंने प्राउड फिल कराया है कभी उसको बेटा पेदा करने का अफसोस नहीं होने दिया हमेशा मैंने उसको उसकी सेवा की उनको खुश रखने की कोशिश की और हमारे दुसरे भाईयों और बेहनों ने भी वही माबाप की सेवा की और आज हमारे माबाप तो हमारे बीच में नहीं है लेकिन उनके आसीरवात से उनकी खुशी से आज हम पूरी फेमिली सुखी और आबाद है देखो हमारी सब की लाइफ है, सब की जिन्गी है वो परमात्मा की तरफ से ब्लेसिंग है हमारी सब की लाइफ में बहुत सारी चैलेंजिस चल रही है बहुत सारे प्रोब्लेम्स भी चल रहे है मैं समझ सकता हूँ, लेकिन मुश्केलिया है वो हमारी जिन्दिगी को ओपोर्चुनिटी में कनवेट करने के लिए एक अच्छा रास्ता है और एक अच्छी सी केवत है कि जिन्दिगी में चाहे परेसानिया जितनी भी है चिंता करने से बढ़ जाती है खामोस होने से कम हो जाती है सबर करने से खतम हो जाती है और परमात्मा का शुक्रियादा करने से खुसियों में बदल जाती है हर चेलेंजिस में हर प्रोब्लेम्स में हमेशा खुस रहो हमेशा परमात्मा का शुक्रियादा करो क्योंकि इस वर वो नहीं देता है जो आपको अच्छा लगता है मगर इस वर वो देता है जो आपके लिए अच्छा है मैं अभी ज्यादा वक्त नहीं लेता और मैं स्वामी धर्मबंदू जी जो आज तिन साल से मुझे यहाँ इन्विटेशन देते है मान सन्मान देते है आपके सामने बोलने का मोका देते है उनके लिए मैं उनका सुक्रियादा करना चाहूंगा और आप लोगोंने मुझे जो खामोसी से सुना उनके लिए भी मैं आपका सबका शुक्रियादा करूंगा और एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि इसमें से आपको जितना भी आपने सुना है जितना भी आपके दिल के अंदर आया है उसमें से आप एक दो टका भी आप अमल कर लोगे तो मैं उमीद के साथ केता हूँ कि आपका फ्यूचर आपका भविस्या बहुत अच्छा होगा और दुनिया में बहुत सुखी वा आबाद बनोगे और हमारे जो माननिया गवर्णर साथ हमको जो अच्छी टिप्स और अच्छा उमेद के साथ यहां से वो गए है वो उमीद भी हमारे लीडर्स की पूरी हो जाएगी थैंक यू बेरी मॉच और गॉड ब्लेस चीओ